नमस्कार आप देख रहें एकॉनमी का हिसाब किताब और मैं हूँ अनिंद्यों चक्रवर्ति आज मैं बात करूंगा रेड की राजनीती और रेड की अर्थनीती पर क्योंकि दोनों जुड़े हुए हैं दोस्तों जब भी किसी मीडिया ओर्गनाइजेशन पर रेड होता है च बाकी सारे जितने भी मीडिया हाउस है जितने भी बड़े बड़े कंपनिया हैं जो अखबार चलाते हैं न्यूस चैनल चलाते हैं सब पर इसका असर होता है और यह असर क्यों होता है यह असर इसलिए होता है क्योंकि हर एक हमारे देश में जो अखबार है या न्यूस चैन कोज बिजनेस खोल रखा है, कोई power sector में है, और साथ में वो news sector में भी है, ऐसे news companyा भी है जिननोंने बहुत सारी companyạios में share में पैसे डाले हुए हैं, जिसको private equity deal कहते हैं, ऐसे भी news company आई, तो जब आप कोई भी business करते हैं तब क्या होता है, के आप कोई ना कोई, जो हजारो कानून है, कोई न कोई कानून हर रोज तोड़ते हैं, ये सब ही जानते हैं, हम लोग भी तोड़ते हैं, हर रोज तोड़ते हैं, बिना जाने तोड़ते हैं, कहीं पे हमारा घर के अंदर पानी का लीक हो रहा हो, आपको शायद पता नहीं होगा कि म्यूनिसि तोड़ा सा जमा हो गया आप दो तिन के लिए शहर से बाहर चले गए और वहां पे डेंगू के मच्छर के जो अंडे हैं वो निकल आ है तो भी आपने कानून तोड़ा है तो हर वक्त आप कोई न कोई कानून तोड़ते रहते हैं आपको पता भी नहीं जादातर केस में ये कानून में आपको कोई फर्क नहीं पड़ता है कोई पुलिस वाला या कोई अधिकारी आकर आपको नहीं कहता है आपने कानून तोड़ा है अब आप इस पे जुर्माना भरिये या आप जेल जाए तो लेकिन ज हर रोज ऐसे इंस्पेक्टर या कोई notice इससे जहलना पड़ता है और हर एक business का एक legal department होता है बड़ा सा legal department होता है lawyer को उन्होंने fix किया होता है जो हर रोज कोई ना कोई case लड़ते होते हैं कभी ना कभी कोई listing case का आ जाता है वो लड़ते रहते हैं तो ऐसे जो business हैं इस पर अग तो तुरंट जितने भी बाकी business हैं बड़े कारोबारी हैं जो business newspaper वगरा चला रहे हैं उन पर क्या असर होता है वो सोचते हैं कि भाया news में कुछ गलत मत चापो कुछ भी चीज सरकार के खराफ मत चापो क्योंकि सरकार के खिलाफ चापोगे या दिखाओगे तो क्या होगा आप पर raid हो सकता है आप पर कोई मुकदम अदर्ज हो सकता है और फिर आप लगे रहा हो कोड के चक्करे काटते रहा हो लॉयर के फीज भरते रहा हो और जुर्वाना देते रहा हो इसलिए जब भी कोई raid होता है आज की date पर जहां पर business कारोबार और news बिलकुल एक साथ जु इसी से हमारा मीडिया चलता है क्योंकि मीडिया भी एक business है जैसे अगर मैं ये वीडियो बना रहा हूं मैं free में तो नहीं बना रहा हूं no free में 10 बना दूंगा लेकिन 11 पे बोलूंगा यार मुझे कोई नौकरी करनी है मुझे पैसे चाहिए तो कुछ ना कुछ पैसे तो दे साला जा सकता है एक और चीज़ बहुत एहम बात है कि 2005 45 के बाद जो हमारे देश में लगभग तीन साल तक बहुत बड़ी stock market बूम आय थी 5,000-6,000 के लेवल से सीधा 21,000 के लेवल पर चला गया था सिरफ दो साल के अंदर और ये जो एक stock market बूम आया था ये global factor से आया था पूरे दुनिया में अंतर राष्ट्र कारणों से आया था लेकिन इससे क्या हो था जब जो media houses हैं जो media के owner थे उन्होंने देखा इसे छोटे मोटी कमपनिया जो 100 करोर की कमपनी थी आज वो 1000 करोर की बन गई तो हम भी stock market में जाकर अपना stock लोगों को बेचते हैं तो देखते हैं कि हमारे stock का value क्या होता है और जब ये stock का value बढ़ा तो क्या हुआ stock के value के साथ-साथ उन्होंने साथ में पैसे भी अपने जो share हैं कुछ कारोबारियों को बेचे कुछ investor को बेचे जब भी और या आपने foreign investor को बेचा बाहर से पैसे आया आपका कोई investment आया और ये जब भी होता है जब भी foreign investment होता है तो बहुत सारे कानूनों में एक असमंजस है हमारे देश में कोई भी कानून सीधा नहीं है foreign investment promotion board कुछ कहता है तो और notice आपके पास आजाएगा, कहा जाएगा कि आपने जो भी पैसा उठाया था, चाहे आप सबसे बड़ दुनिया के सबसे मशूर कंपनी से भी पैसे उठाएगे, वो बोलेंगे ये पैसा जो है, ये आपका black money है, और अब आप पूरा tax भरिए, आपके पास regular tax भरने के आज क date पे पैसे नहीं है, आप जानते हैं, media houses का क्या हाल है, जादातर loss पे चल रहे हैं, या बिलकुल नाम का profit हो रहा है उनका, और उस पर अगर करोड़ों का tax का notice आगया, हजारों करोड़ों का, तो आप सोचे क्या होगा, सबसे पहले तो वो दो बार सोचेंगे, कि कोई भी च आपसान तरीका है, IT rate करना, और यह आज की बात नहीं, यह सालों से चले आ रहा है, यह बहुत पुराना खेल है, आज की date पे तो ऐसा हुआ है, कि यह openly हो रहा है, खुले आम हो रहा है, जब दैनिक भासकर ने कुछ खबरे चाप दी, तो उन पर हो गया case, हो सकता है, यह case अ क्योंकि हर वक्त जैसे मैं कह रहा हूँ, business करेंगे तो कानून तोटेगा, और अगर आप कानून तोडेंगे, तो सरकार को आपको tight करने का बहुत आसान तरीका है, और आज की date पे एक और बड़ा चीज हुआ है, पहले जैसे किसी भी news organization पर अगर rate की राजनीती, rate की अर्थ नीती चलाई जाती थी, तो क्या होता था, बाकी जो मीडिया है, बाकी मीडिया कहती थी कि ये बुरा हो रहा है, आप जान बूच के ये खेल खेल रहे हैं, सिर्फ जो owner है या owner की company है, उस पे आप नहीं कर रहे हैं, आप तो news organization को बंद करने की कोशिश कर रहे हैं, जब आप बंद करने की, जब आप किसी editor को भोलते कि आप हाजिरी दीजे, IT department में, वो क्या अखबार देखेगा, वो क्या news चलाएगा, वो क्या website देखेगा, आप उनको बिठा के रखेंगे, तो वो क्या reporter को निर्देश देगा, उनको क्या बताएगा कि कौन सी story करने हैं, तो आप उ चल नहीं पाता है, थोड़े बहुत खबरे चापती, लेकिन अच्छे या बड़ी खबरे चापने पाती है, और पहले जब ऐसा होता था, तो पूरी मीडिया एक जुट हो जाती थी, आज के date पे क्या हो रहा है, कि आप पहले एक case तयार कीजे, आसानी से, उसमें कुछ चा होने के डर से, पूरा का पूरा बाकी मीडिया, जिस पर raid हो रहा है, उसके खिलाफ खबरे चापती रहती है, और लोगों के दिमाग में बैट जाता है, कि अरे ये लोग तो चोर हैं, ये जो खबरे दिखा रहे हैं, सरकार के सरकार पर सवाल उठा रहें, सक्ताधारियों प पर raid कर दो, जो सवाल उठा रहें, उनको चुप करवा दो, उनको डरा कर, धंका कर, उनको बंद करवा दो, और जब आप करवाओगे ऐसे, तो बाकी भी डर जाएंगे, बाकी भी line में आ जाएंगे, मैं फिर से एपिसोड के अंत में यही बोलूँगा आप से, आप चुप करते रहें, जो आपको दिखाया जा रहा है गोदी मीडिया में, entertainment है, देखिए, जब वो उसे बोर हो जाएंगे, तो कोई serial देख लीजेगा, लेकिन अगर आप खबर चाते हैं, अगर आप सच चाते हैं, अगर आप चाते हैं, कि जो सत्ता धारी हैं, उन पर सवाल उठाया झाल झाल झाल